हेलो एवरीवन, आज हम लोग ऑप्शन के बारे में थोड़ा सा और जानेंगे कि ऑप्शन market वर्क कैसे करता है। ऑप्शन के अंदर आप लोगों ने बाइंग सुना होगा, लेकिन ऑप्शन के अंदर सेलिंग भी होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं Option Writing या ऑप्शन सेलिंग। तो चलिए आज हम लोग Option Writing या ऑप्शन सेलिंग को देखते हैं और साथ में सीखते भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं लर्निंग भी और अर्निंग भी। नमस्कार, मैं राहुल। आज हम लोग वीडियो के अंदर देखेंगे कि ऑप्शन सेलिंग कैसे होती है या फिर इसे हम लोग बोलते हैं Option Writing. आप लोगों ने कई बार प्रीमियम्स को बाय किया होगा, कॉल बाय या पुट बाय, लेकिन क्या कभी आप लोगों ने प्रीमियम को सेल किया है, पुट सेल और कॉल सेल? तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो के अंदर देख लेते हैं कि इसे एग्जैक्टली करते कैसे हैं और इसको करने में कितना प्रॉफिट है और कितना लॉस है। That means आपका रिस्क और रिवॉर्ड कितना है इसके अंदर। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो हम लोग कुछ फीचर्स देख लेते हैं। ऑप्शन market के फीचर्स हैं। ऑप्शन market के फीचर्स के अंदर फर्स्ट वन जो फीचर है वो है उसका लॉट साइज, यानी फ्यूचर market और ऑप्शन market के अंदर लॉट साइज एक जैसे होते हैं। फ्यूचर market के अंदर जैसे यहाँ पर लिखा हुआ right, right to buy but not to the obligation to the buyer and right to sell but not obligated to seller. यानी ऑप्शन market के अंदर जब हम लोग काम करते हैं तो बायर को, uh, जो है राइट होता है बट ऑब्लिगेटेड नहीं होती चीजें। बट जब हम लोग प्रीमियम को सेल करते हैं तो सेलर को राइट होता है, ऑब्लिगेटेड नहीं होती है। यानी हम लोग कहीं ना कहीं प्रीमियम को जब सेल करते हैं तो सारी चीजें ऑब्लिगेटेड होती है, यानी हमसे सेलर जो है उस प्रीमियम को वापस ले सकता है। फ्यूचर market के अंदर ऐसा नहीं होता है जब तक हम लोग अपने मार्जिन को मेंटेन नहीं करें। दोनों derivative market है, तो दोनों ही derivative market होने के कारण फ्यूचर और ऑप्शन जो है अपने रिस्क को मैनेज किया जाता है। यानी ये स्पेकुलेटिव market है। स्पेकुलेटिव market के अंदर हम लोग इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं, बस केवल और केवल अपने रिस्क को हेज करने के लिए इस market के अंदर हम लोग काम करते हैं। फ्यूचर और ऑप्शन बने ही थे रिस्क मैनेजमेंट टूल के लिए कि आपका अगर कैश market में अगर इन्वेस्टमेंट है और आप उस इन्वेस्टमेंट को सेफ और सिक्योर करना चाहते हैं या फिर अपने रिस्क को कम करना चाहते हैं तो फ्यूचर और ऑप्शन की मदद ले सकते हैं। ये एक टाइप के टूल्स हैं या इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसकी मदद से आप अपने रिस्क को कवर अप कर सकते हैं। फ्यूचर और ऑप्शन market कभी भी इन्वेस्टमेंट टूल नहीं बने हैं, ये केवल और केवल रिस्क मैनेजमेंट टूल है। तो इसलिए इसमें सोचकर समझकर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, नहीं तो ह्यूज लॉसेस हो सकते हैं। बायर, बायर और सेलर, जैसे हम लोग फ्यूचर की बात करते हैं तो फ्यूचर के अंदर हमें मार्जिन अमाउंट देना होता है, बट जब हम लोग ऑप्शन की बात करते हैं तो हमें केवल और केवल प्रीमियम अमाउंट देना होता है और प्रीमियम अमाउंट देकर हम लोग उस चीज को परचेस कर सकते हैं till the expiry date. Risk कैसा है फ्यूचर market के अंदर जब हम लोग जाते हैं तो रिस्क भी हाई होता है और रिवॉर्ड भी हाई होता है, but whenever we talk about the option market तो यहाँ पर लो रिस्क है और हाई रिवॉर्ड है।
इंट्राडे काम हो सकता है, यस एब्सोल्युटली। होल्डिंग कर सकते हैं, बीटीएसटी कर सकते हैं, एसटीबीटी कर सकते हैं, यानी buy today sell tomorrow, sell today buy tomorrow, ये दोनों ही चीजें हम लोग कर सकते हैं। बट फ्यूचर market के अंदर हम लोग एक्सपायरी के आगे भी उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, यानी कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू के बाद भी हम लोग इस चीज को कर सकते हैं। बट फ्यूचर option market के अंदर हम लोग जब बात करते हैं तो option market में केवल और केवल एक्सपायरी की डेट जब तक है तब तक इन तीनों चीजों को हम लोग कर सकते हैं। दोनों ही derivative market है, फ्यूचर एंड option, इसलिए इसे हम लोग एफ एंड ओ भी बोलते हैं, एफ एंड ओ market भी बोलते हैं, क्योंकि दोनों के अंदर डिराइव्ड प्राइस आते हैं, जो कि इंटरनेशनल जैसे हम लोग बात करते हैं कि हमारा अंडरलाइन market price है, वहाँ से market prices derive होकर यहाँ पर आते हैं, तो ये प्राइसेस थोड़े से ज़्यादा ही मिलेंगे, बढ़े हुए रहते हैं, क्योंकि ये डिटरमाइंड प्राइसेस है from the underline asset. Clearing settlement कैसे होता है, यानी आपके जो derivative कॉन्ट्रैक्ट है वो सेटल होते हैं टी प्लस वन टाइम पर, यानी ट्रेडिंग का दिन प्लस एक दिन एक्स्ट्रा। ये टाइम लेता है, क्लियरिंग हाउसेस लेते हैं, टाइम एक्सचेंज लेता है और आपके जो कॉन्ट्रैक्ट है वो सेटल हो जाते हैं, यानी सेम डे पर कॉन्ट्रैक्ट सेटल नहीं होते हैं, एक दिन का टाइम लगता है। जैसे हम लोग इक्विटी market की बात करते हैं तो इक्विटी market में टी प्लस टू डेज का टाइम लगता है जब तक कि आपका ट्रेड सेटल नहीं हो जाता, यानी ट्रेडिंग का day plus second day. But F and O market के अंदर टी प्लस वन डे का आपको टाइम लगता है जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट सेटल हो जाता है। मिनिमम तीन कॉन्ट्रैक्ट आपको अवेलेबल होंगे। जैसे हम लोग अभी की बात करें तो जुलाई कॉन्ट्रैक्ट, अगस्त कॉन्ट्रैक्ट और सितंबर कॉन्ट्रैक्ट, ये तीनों कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल होते हैं। आप किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। आपके पास में पैसा कितना है या इन्वेस्टमेंट कितना है उस चीज पर डिपेंड करता है। और तीनों कॉन्ट्रैक्ट एक साथ भी खरीद सकते हैं, तीनों कॉन्ट्रैक्ट एक साथ बेच भी सकते हैं। इसके अंदर इतनी फ्रीनेस दी रखी है क्योंकि ये स्पेकुलेटिव market है, आपके पास में पैसा होगा तो आप चीजों को मैनेज कर सकते हैं या फिर अपने रिस्क को हैच कर सकते हैं। ये तो रही बात आपके आ, कुछ फीचर्स की। Option market के मेन एलिमेंट्स पे हम लोग देख लेते हैं कि option market का मेन एलिमेंट क्या है। ऑप्शन जो है दो टाइप के option स्टाइल्स पूरे वर्ल्ड वाइड अवेलेबल है, जिसे हम लोग सीई और पीई या फिर सीए और पीए से हम लोग डिनोट करते हैं। CE that means call European, PE means put European, CA means call American और पीए मीन्स पुट अमेरिकन। ये चार टाइप के कॉल ऑप्शंस आपको अवेलेबल होंगे market के अंदर, सीई और पीई यानी ये यूरोपियन। दो टाइप के मेन जो है ऑप्शंस पूरे वर्ल्ड वाइड चलते हैं, यूरोपियन स्टैंडर्ड के और अमेरिकन स्टैंडर्ड के। इन दोनों के अंदर मेन डिफरेंसेस क्या है, जो यूरोपियन स्टाइल के जो option स्ट्रैटेजीज होती हैं वो एक्सपायरी डेट तक ही वैलिड है, यानी आपसे बिना एक्सपायरी डेट के पहले उस कॉन्ट्रैक्ट को नहीं कोई ले सकता है। बट अमेरिकन के अंदर वो exercise उस डेट के पहले भी हो सकते हैं, यानी अगर मुझे 30 जुलाई की डेट दे रखी है तो 30 जुलाई से पहले कभी भी वो exercise हो सकते हैं। बट यूरोपियन स्टैंडर्ड के जो ऑप्शंस होते हैं वो एक्सपायरी डेट तक ही exercise हो सकते हैं। ये जो मेन डिफरेंस है इन दोनों ऑप्शंस के अंदर। इंडिया के अंदर कौन सा ऑप्शन स्ट्रैटेजी चलती है वो है यूरोपियन स्ट्रैटेजीज, यानी एक्सपायरी डेट के दिन तक ये चीजें वैलिड रहेगी और एक्सपायरी के बाद ये सारी चीजें इनवैलिड हो जाती है। यानी जो प्रीमियम का सेलर है वो प्रीमियम को वापस ले लेता है बायर से, इसलिए आपकी होल्डिंग या फिर आपकी डिलीवरी जो है ऑप्शन market के अंदर यूरोपियन स्टैंडर्ड में नहीं हो सकती है। तो ये तो रही बात ऑप्शन स्टाइल की। अमेरिकन स्टाइल के ऑप्शंस होते हैं और यूरोपियन स्टाइल के ऑप्शंस होते हैं। हमारे इंडिया के अंदर यूरोपियन स्टाइल के स्टैंडर्ड चलते हैं। मेन चार जो की पॉइंट्स हैं पूरे ऑप्शन market के अंदर वो है spot price, strike price, option type and premium. What is the spot price? Spot price is the actual cash market price, यानी जब भी हम लोग प्रीमियम को खरीदेंगे या बेचेंगे तो स्पॉट market से प्राइस ही डिराइव होकर आते हैं, क्योंकि it's a derivative market और derivative market के अंदर जो प्राइसेस डिराइव होते हैं वो होते हैं फ्रॉम the spot market. अब स्पॉट market कौन सा है? Spot market is directly the equity market, यानी अगर इक्विटी market में चेंज होगा तो डेफिनेटली उसका इंपैक्ट प्रीमियम पर भी पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रेट प्राइसेस जो आ रहे हैं वो स्पॉट market से ही आ रहे हैं। तो चार मेन एलिमेंट है इस ऑप्शन के, स्पॉट प्राइस, स्ट्राइक। स्ट्राइक हम लोगों ने लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने देखा था स्ट्राइक्स क्या है। Strike is the future predetermined prices, forward prices और बैकवर्ड प्राइसेस। ऑप्शन टाइप क्या होते हैं? ऑप्शन टाइप दो टाइप के ऑप्शंस होते हैं market के अंदर। जब आप परचेसिंग करने जाते हैं तो दो टाइप से ही परचेसिंग कर सकते हैं। First one is the call option and second one is the put option. Call के अंदर whenever the market is bullish, आपको लग रहा है आ, ये स्टॉक या ये index market के अंदर बुलिश है तो आप कॉल ऑप्शन परचेस करते हैं। और जब भी आपको लगता है market के अंदर एक बियरिश ट्रेंड आता है तो आप पुट ऑप्शन परचेस करते हैं, यानी आपको लग रहा है market नीचे जाएगा तो you can buy a put option, और जब भी आपको लग रहा है market ऊपर जाएगा या market बुलिश होगा तो you can buy a call option. तो ये चार टाइप के ऑप्शंस हो जाते हैं जिसके अंदर आप बाय सेल कर सकते हैं। कॉल को आप लॉन्ग कर सकते हैं, कॉल को शॉर्ट कर सकते हैं, कॉल पुट को लॉन्ग कर सकते हैं और पुट को शॉर्ट कर सकते हैं। Premium, premium is a token money. Token money जो हम लोग देते हैं किसी भी स्ट्राइक प्राइस के अगेंस्ट। तो ये चार मेन की एलिमेंट है पूरे ऑप्शन market की। इन चीजों को आपको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि ऑप्शन market एक दिन में समझा नहीं जा सकता है, बहुत हेक्टिक है। अगर ऑप्शन market को आपने अच्छे से सीख लिया तो माइट भी आपको प्रीमियम के जो प्राइसेस डिराइव होते हैं या कम ज्यादा होते हैं वो इजीली आपको समझ में आने लगेगा। अब मेन प्रीमियम के बढ़ने घटने का रीजन क्या होता है? यहाँ पर ये प्रीमियम का फॉर्मूला है। प्रीमियम बनती कैसे? प्रीमियम बनती है intrinsic value plus time value. यानी इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है? Intrinsic value is the actual valuation कि मुझे कितने रुपए देना चाहिए। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि आप अगर कोई इंश्योरेंस खरीद रहे हैं और इंश्योरेंस आप किसी 25 साल के व्यक्ति को भी दे रहे हैं और एक किसी 60 साल के व्यक्ति को भी दे रहे हैं, तो दोनों के अंदर मेजर डिफरेंस क्या होगा?
किसे इंश्योरेंस सबसे कम पैसों में मिलेगा? I hope 25 साल वाले को, क्योंकि उसका जो डेथ रेशियो है वो अभी बहुत कम है। और अगर 60 साल वाले को मुझे इंश्योरेंस देना होगा, अगर वो स्मोक करता है तो I think so insurance company उसे इंश्योरेंस देगी but on the higher premium. तो दोनों में डिफरेंस आपको समझ में आया, जिसकी एज कम है यानी रिस्क फैक्टर जिसको कम है उसकी प्रीमियम भी कम होती है और उसके मरने के चांसेस भी कम होते हैं। बट वहीं 60 साल के व्यक्ति को प्रीमियम जो होती है वो ज्यादा पे करना पड़ती है। तो इंट्रिंसिक वैल्यू भी वेरी करती है फ्रॉम रिस्क। अगर रिस्क ज्यादा होगा तो इंट्रिंसिक वैल्यू भी ज्यादा होगी और रिस्क कम होगा तो इंट्रिंसिक वैल्यू भी कम होगी। और टाइम, दोनों में टाइम का भी डिफरेंस है। 24 साल वाला व्यक्ति ज्यादा दिन जिएगा तो उसकी लाइफ भी ज्यादा है और प्रीमियम भी कम पे करना है, और वहीं 60 साल का व्यक्ति लाइफ भी कम है और प्रीमियम भी ज्यादा पे करना है। यानी रिस्क, जितना ज्यादा रिस्क होगा प्रीमियम भी उतनी ज्यादा आपको पे करना पड़ेगी, और जितना कम रिस्क उतनी ही कम प्रीमियम पे करना पड़ेगी। तो ये स्ट्रेट ऑप्शन market के अंदर भी यही चीज एप्लीकेबल होती है। जो इंट्रिंसिक वैल्यू है, intrinsic value is just the original valuations, यानी किसी चीज के लिए मुझे अगर ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है तो उस चीज की इंट्रिंसिक वैल्यू क्या हो रही है, उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू थोड़ी सी ज्यादा हो रही है। तो ये एक्चुअल वैल्यूएशन है। And time, time is what, time कितना समय बचा है, यानी अगर आज मैं कोई प्रीमियम खरीद रहा हूं और उसे एक महीना है एक्सपायर होने में, तो एक महीने का टाइम उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाता है। यानी प्रीमियम बनती दो फैक्टर से है, first one is the intrinsic value and second one is the time value. Intrinsic value is the actual valuation and time, समय धीरे धीरे घटता जाता है। आप अगर प्रीमियम देखेंगे तो premium day by day day by day कम होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसके बीच का समय कम होता है। यानी आपने जो कॉन्ट्रैक्ट परचेस किया है वो कॉन्ट्रैक्ट धीरे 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 एक्सपायरी की तरफ जा रहा है और उसका समय खत्म हो रहा है। तो कॉल बाय करें या पुट बाय करें, दोनों ही कंडीशन में आपकी प्रीमियम डे बाय डे कम हो रही है। डे बाय डे कम होने का कारण क्या है? डे बाय डे कम होने का कारण है उसके अंदर का टाइम, समय। आप इंश्योरेंस खरीदते हैं तो इंश्योरेंस में समय खत्म होता है ना, रोज आप देखते हैं कि हर एक दिन आपका जो है एक्सपायर होते जा रहा है। That means आपकी जो प्रीमियम वैल्यू है वो कम होती जा रही है, आपका जो प्रीमियम प्राइस है वो धीरे धीरे कम हो रहा है। तो टाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जब भी आप ऑप्शन market के अंदर काम करते हैं तो time is the most important factor जो कि धीरे धीरे कम होता है। चाहे वो कॉल आप बाय करें या पुट बाय करें तो टाइम तो कम होगा ही होगा। That's why आपकी प्रीमियम जो होती है डे बाय डे घटना चालू हो जाती है। अगर market में कोई मूवमेंट ना भी हो रहा हो या market स्टेबल भी हो तो भी आपकी प्रीमियम डे बाय डे घटेगी, क्योंकि time is the major factor. Okay, so intrinsic value, intrinsic value निकालने के लिए simple spot market minus strike वैल्यू को माइनस किया जाता है जब भी आपको कॉल ऑप्शंस निकालना होते हैं। और इंट्रेंसिक वैल्यू अगर आपको निकालना हो पुट की तो strike value minus spot value, यानी ये दोनों अपोजिट हो जाते हैं, तो इससे कॉल और पुट की इंट्रेंसिक वैल्यू निकल जाती है। और टाइम टाइम दोनों के लिए सेम रहता है। अगर 30 दिन का टाइम है तो 30 दिन का टाइम दोनों के अंदर एड ऑन हो जाएगा। और इस फॉर्मूले से आप प्रीमियम निकाल सकते हैं। तो जो भी प्रीमियम, जैसे हम लोगों ने लास्ट वीडियो के अंदर ऑप्शन चेन देखी थी, तो ऑप्शन चेन के अंदर जितनी भी प्रीमियम प्राइस डिराइव हो रही थी तो वो प्रीमियम प्राइस डिराइव होने का ये फॉर्मूला है, तो इसी फॉर्मूले से प्रीमियम प्राइस डिराइव हो रही थी। हमें इस फॉर्मूले को याद नहीं करना क्योंकि ऑलरेडी जो चीज दी हुई है उसे निकालने से कोई मतलब नहीं है। हम तो बस ये समझ रहे हैं कि प्रीमियम वैल्यू बढ़ती और घटती कैसे है। अगर मेन फैक्टर आपको समझ में आ जाता है तो फिर आप ऑप्शन के अंदर जो है राइटिंग या फिर ऑप्शन के अंदर आप जो है कॉल बाइंग या कॉल सेलिंग आप प्रॉपरली कर सकते हैं। I hope आप लोगों के समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं मनीनेस कि ऑप्शन के अंदर मनीनेस कितने टाइप का होता है। आप लोगों ने हर बार ऑप्शन के अंदर सुना होगा at the money, in the money और आउट ऑफ द मनी. ये तीन मनीनेस फैक्टर होते हैं, यानी जब भी हम लोग market के अंदर काम करते हैं तो तीन मेजर फैक्टर्स होते हैं, इसी के ऊपर आपके ऑप्शंस के प्रीमियम डिसाइड होते हैं। अगर आप इन द मनी की बात करेंगे, I T M, O T M and A T M, ये तीन मेजर फैक्टर है मनीनेस के, जो ऑप्शन चेन हम लोगों ने देखी थी। ऑप्शन चेन के अंदर इन द मनी यानी जब भी स्ट्राइक प्राइजेस के अंदर के प्राइजेस अगर आपको कैलकुलेट करना, जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूं, आपको मैं ऑप्शन चेन के अंदर आपको दिखाता हूं कि कैसे इन द मनी और आउट द मनी को हमें कैलकुलेट करना है। हम लोग NSE इंडिया की वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर आपको एग्जैक्टली पता पड़ेगा कि in the money, at the money और आउट ऑफ द मनी क्या है। जैसे मैं Bank Nifty ले लेता हूँ, मैंने Bank Nifty ले लिया। Bank Nifty की हम लोग ऑप्शन चेन पर्टिकुलरली देख लेते हैं, इसके अंदर आ, कैसे आ, आपको रिकॉग्नाइज करना है in the money, at the money को। देखिए ये आ गए हम लोग, ये इसका प्राइस आ गया। यहाँ पर ऑप्शन चेन हम लोगों ने ओपन किया, ऑप्शन चेन हम लोगों ने ओपन कर लिया, ये रहा ऑप्शन चेन, ठीक है। बीच में स्ट्राइक प्राइसेस है, ये इसकी बिट्स हैं, ये इसका पूरा कॉल, ये इसकी बिट्स पुट की, ये इसका एलटीपी और ये इसका पूरा पुट ऑप्शंस, ठीक है। जो आपको येलो और व्हाइट वाला एरिया दिख रहा होगा, आई थिंक सो ये दिख रहा है, जैसे ये दिस इज द प्राइस. अभी Bank Nifty का प्राइस क्या चल रहा है, Bank Nifty का जो लेटेस्ट प्राइस है छब्बीस बाईस हजार छह सौ और बाईस हजार सात सौ के बीच में लाई कर रहा है, यानी लास्ट फ्राइडे के दिन ये market यहाँ पर क्लोज हो चुका है, ठीक है। तो आपको ये शेडेड एरिया दिख रहा है येलो वाला, अभी market कहाँ है? अभी market है बाईस हज़ार छह सौ पर, यानी बाईस हज़ार छह सौ के नीचे के जो प्राइजेस हैं ये दिख रहे हैं यहाँ से बाईस हज़ार पांच सौ, बाईस हज़ार चार सौ, बाईस तीन सौ। तो ये वाला जो एरिया है, this yellow area in the call option, ये कॉल ऑप्शन के अंदर का जो yellow area, this is called the ITM, यानी इसे हम लोग बोलेंगे in the money. In the money for what? In the money for call, यानी जितनी भी कॉल ऑप्शंस की जो प्रीमियम है वो इन द मनी में है। यानी जब भी market बढ़ेगा तो ये जो व्हाइट वाला जो एरिया है इसको कवर अप करेगा, यानी व्हाइट वाला एरिया भी येलो के अंदर आ जाएगा, तो ये भी इन द मनी हो जाएगा। अब ये कॉल के लिए ये व्हाइट वाला एरिया क्या है? ये व्हाइट वाला एरिया है आउट ऑफ द मनी, यानी अभी इनकी प्रीमियम पर मुनाफा चालू नहीं हुआ है। माइट भी आपका प्रिडिक्शन अगर इन प्रीमियम्स पर होगा तो आपका प्रॉफिट आना चालू हो जाएगा। तो this is called the out of the money for call, ठीक है। इसी का अपोजिट हम लोग पुट के लिए देखें तो पुट के लिए जो व्हाइट वाला हिस्सा हुआ या फिर ये येलो वाला हिस्सा हुआ, तो ये येलो वाला हिस्सा पुट ऑप्शन के लिए क्या हो जाएगा, ये आईटीएम हो जाएगा, यानी ये इन द मनी ऑप्शन हो जाएगा। जब भी market नीचे जाएगा तो ये जो व्हाइट वाला हिस्सा है, येलो वाला हिस्सा इसको कवर अप करेगा और ये व्हाइट वाले हिस्से को भी येलो कर देगा। दैट मीन्स ये वाला हिस्सा क्या हुआ, ये वाला हिस्सा हुआ आपका out of the money for put option. यानी कॉल ऑप्शन के अंदर market छब्बीस बाईस हजार से market अगर तेईस हजार होता है तो इन द मनी वाला आउट ऑफ द मनी को कवर अप करेगा। अगर market नीचे की तरफ जाता है बाईस हजार छह सौ से market अगर बाईस हजार की तरफ जाता है तो पुट वाला हिस्सा जो है, इन द मनी वाला हिस्सा जो है वो आउट ऑफ द मनी को कवर अप करेगा। यानी काइंड ऑफ अ ये एक बैलेंसिंग टूल है। अगर market बढ़ेगा तो you should have to buy a call options, और अगर market घटेगा तो you should have to buy a put options, जो कि आउट ऑफ द मनी की प्रीमियम्स आपको खरीदना होगी तो आउट ऑफ द मनी की प्रीमियम सस्ती पड़ेगी। अगर इन द मनी की चीजों को आप खरीदोगे तो वो आपको महंगी पड़ेगी। हाँ, इन द मनी की चीजें थोड़ी सी सेफ होती है क्योंकि ऑलरेडी उन प्रीमियम्स पर मुनाफा ले चुके होते हैं। आउट ऑफ द मनी एक प्रोजेक्टेड प्राइस है या फिर एक ये वो प्राइस है जहां पर प्रीमियम अभी मुनाफा लेने वाली है। तो आई होप आप लोगों को ये चीजें समझ में आई होगी। और ये जो बीच वाला हिस्सा है बाईस हजार छह सौ से बाईस हजार सात सौ, this is called the ATM, इसे हम लोग बोलते हैं एट द मनी, यानी ये अभी मिड प्राइस पर है, यानी ये उसी प्राइस पर है जहां पर की market है। तो तीन चीजें हो गई, एटीएम यानी एट द मनी, आईटीएम यानी इन द मनी और ओटीएम यानी आउट ऑफ द मनी। तो कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस की प्रीमियम को जब भी देखें तो इन तीन चीजों को ध्यान में रखें। जब भी आपको प्रीमियम परचेस करना होगी, वेदर आपको कॉल बाय या फिर आपको जो राइटिंग करना होगी, तो उसके लिए आपको ये चारों चीजों को या फिर ऑप्शन चेन को देखना जरूरी होता है। आई होप आप लोगों को ये चीजें समझ में आई होगी। तो चलिए हम लोग वापस अपने ऑप्शन को हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। मेन चार टाइप के ऑप्शंस होते हैं। आ, आपने शायद कॉल राइटिंग भी सुना होगा, तो कॉल राइटिंग को हम लोग सिंपल सा सेलिंग बोल सकते हैं। Call buy, put buy, call sell, put sell, चार टाइप के ये मैकेनिज्म्स होते हैं जिसके थ्रू हम लोग प्रीमियम को खरीद सकते हैं। कॉल बाय या पुट बाय, यानी जिसमें हम लोग प्रीमियम को बाय करते हैं। प्रॉफिट कब होगा हमें? प्रॉफिट होगा जब भी हमारी प्रीमियम बढ़ेगी तब। लेकिन कॉल कब परचेस करते हैं? जब market बुलिश होता है तब। और पुट, पुट हम लोग तब परचेस करते हैं जब market बियरिश होता है तब। यानी कॉल के अंदर भी प्रीमियम बढ़ रही है और पुट के अंदर भी प्रीमियम बढ़ रही है, बट दोनों के अंदर market कंडीशन अपोजिट है। कॉल के अंदर बुलिश market है और पुट के अंदर बियरिश market है, बट दोनों में प्रीमियम्स बढ़ेगी तो प्रॉफिट होगा। इसे हम लोग, इसलिए इसे हम लोग बोलते हैं, हम लोग कॉल को बाय कर रहे हैं और पुट को भी बाय कर रहे हैं। बट इसी के अपोजिट चीजों को आप अगर देखें, क्या कॉल को सेल कर सकते हैं, पुट को सेल कर सकते हैं? यस, कॉल को भी सेल कर सकते हैं और पुट को भी सेल कर सकते हैं। यानी जब हम लोग प्रीमियम को खरीद रहे थे तो प्रीमियम बढ़ रही थी तो प्रॉफिट हो रहा था, बट अब हम लोग प्रीमियम को सेल कर रहे हैं, यानी कॉल सेल और पुट सेल। इसे हम लोग बोल सकते हैं या तो शॉर्ट करना प्रीमियम को, बे-, बेचने के अंदर मुझे प्रॉफिट कब होगा? बेचने के अंदर मुझे प्रॉफिट होगा जब भी प्रीमियम के रेट घट जाएंगे तब, क्योंकि मैंने प्रीमियम को क्या किया है, प्रीमियम को मैंने शॉर्ट किया है। शॉर्ट करने में प्रॉफिट कब होता है? शॉर्ट करने में प्रॉफिट होता है जब भी प्रीमियम के रेट नीचे गिर जाते हैं तब। तो I think so आपको ये कॉल, अ, राइटिंग और, अ, जो है कॉल की बाइंग आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो इसी का एक नेक्स्ट पार्ट होगा जिसके अंदर हम लोग ये देखेंगे कि इस प्रीमियम को कहां से बाय करना है और कहां से सेल करना है, यानी आपको एग्जैक्टली प्रॉफिट आपका कहां से स्टार्ट होगा। तो टिल then आप इस वीडियो को देखते रहें।